Hello Classics, I am Rashmi Vishwakarma and this is your Hindi Class. Today we will read Vatika. We will study 5th chapter of the book. The title is Andher Nagari Chowpat Raja बच्चों ये एक प्ले है, एक नाटक है, जिसमें कुछ पार्ट, जिसमें कुछ ये character है, जैसे गुरु जी है, दो शिशेज है, जिनके नाम है नारायन दास और गोबर्धन दास, एक सबजी वाला है, हलवाई है, राजा है, फरियादी है, मंत्री भी है, कल्लू बनिया, कारिगर, चूने वाला, बिष्टी, कसाई, गढरिया, कोतवाल और सैनि, ये पात्र हैं, जो सभी इस नाटक में भाग लेंगे, और यह नाटक जो है, वो चार द्रिश्यों में कम्प्लीट हुआ है, तो पहले द्रिश्य में क्या होता है, कि एक गुरु जी है, जो अपने दो शिश्यों के साथ घुनते हुए एक नगर में पहुँचते हैं, और अपने दोनों शि बिक्षा में भेजते हैं, और कहते हैं कि जो भी बिक्षा में मिले, उसे लेकर तुरंत आओ, और अधिक लोब मत करना, क्योंकि अधिक लोब हानी करता है, या नुकसान करता है, दोनों चले जाते हैं, गोवर्धन दास जी जो पूरब की तरफ गय थे, सौरी पश्यम की त ताता है, टके सेर, मिठाई वाला भी सब मिठाईयों का धाम टके सेर बताता है, तो उनको थोड़ा ताजूब होता है, गोवर्धन दास को कि सच मुछ सब तके सेर का, तो हलवाई बताता है, कि भ cucumber का नाम क्या है, थे बताया कि या नगर का नाम है अंधेर नगरी सेर, और इसके राजा का ना चौपट राजा, तो उन्होंने कहा कि वाह वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा, तीसरे द्रिश्य का शुरुवात होता है, जब गोवर्धन द्रास धेर सारा सामान लेकर गुरु जी के पास पहुचते हैं, गुरु ज टके सेर ही मिलता है, तो नारायन द्रास ने कहा कि, गुरु जी ने कहा कि भाई ये तो अंधेर नगरी है, यहाँ पर रुकना खत्रे से खाली नहीं, कुछ भी हो सकता है, हम लोग चलो यहाँ से कहीं और चलते हैं, नारायन द्रास ने तो तुरन तयार होगे कि ठीक है, लेकिन गोवर्दन द्रास के मन में थोड़ा सा लालच आ गया, उन्होंने कहा कि भी नगर बहुत सस्ता है, इसलिए यहाँ अगर आप आग्या दे, तो मैं कुछ दिन रुकना चाहूंगा, गुरु जी ने कहा कि ठीक है, लेकिन बच्चा आधिक तुम लोग मत करना, में बहुत ही तगड़े मोटे हो गए, चोथे द्रिश्रे का प्रारम होता है राजा के दरबार से, राजा का दरबार लगा हुए है, राजा बैठे हुए है, तब तक एक फरियादी फरियाद लेका राता है, हुआ क्या था कि उसकी बकरी मर गई थी कल्लू बनिये की दिव दिवार को बुलाया गया, क्योंकि दिवार की गिरने से ही बकरी मरी थी, तो राजा इतना समझदार था, इतना बेवकूफ था कि उसने कहा कि दिवार को पकड़ कर लाओ, दिवार कैसे लाई जा सकती थी, तो राजा ने कहा कि ठीक है कल्लू बनिये को पकड़ कर लाओ, कल गडरिया के उपर गडरिया ने राजा गडरिया ने कोतवाल के उपर और कोतवाल जो था उसके उपर आरोप आ गया कि कोतवाल की ही गलती है कि उसकी बकरी मरी है इसलिए उसको फांसी की सजा दी जाए जब कोतवाल सहाब आये तो वो कोई सफाई नहीं दे पाए वो किसी के पर इलजाम नहीं लगा पाए, तो राजा ने तुरंट फर्मान सुना दिया कि इनको तुरंट फांसी दे दी जाए। ठीक वह फांसी दे दी गा, लेकिन कोतवाल साहब बहुत दूबले पतले थे, अब फांसी का फंदा थुड़ा बड़ा बन गया था, तो कोतवाल साहब को फांसी नहीं दे जा सकी लेकिन राजा ने कहा कि ठीक है बकरी मरी है तो किसी ने किसी को फांसी देनी ही होगी इसलिए किसी ऐसे वेक्ति को फांसी दो जिसके गले में फंदा आसानी से आ सकी ठीक है फिर क्या हुआ कि अब सिपाई ढूने लगे नगर में उनको गोवर्धन दास दिख गया बहुत मोटे तकड़े हो गये खाते खाते तो सिपाईयों ने कहा कि जो फंदा बना है वो आपके गले में बिल्कुल सही आ रहा है इसलिए आपको ही फांसी दी जाएगी अब सब सैनिक पकड़ के गोवर्धन दास को लेके जाते हैं गोवर्धन दास मन ही मन अपने गुरु जी को याद करते हैं गुरु जी तुरंट आ जाते हैं और अपने नारायन दास जो दुसरे वाले शिशे थे उनके साथ गुरु जी और वो नारायन दास दोने एक साथ आ जाते हैं आकर गुरू जी ने कहा कि बच्चा मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि यहां रुपना ठीक नहीं है गुवर्धान दास ने कहा कि ठीक है गुरू जी मुझे बचा लेजैज इस बागे से ऐसा नहीं होगा तब तक सैनिक बोला कि आप लोग क्या बात जित कर रहे हैं तो गुरु ने कहा कि मैं अपने शिश्य को उपदेश दे रहा हूं। तो सैनिको ने कहा कि गोवर्धन दास ने कहा उनसे सैनिको से कि आप लोग मुझे तुरंद फासी पर चढ़ा देजी। गुरु जी ने कहा नहीं नहीं तू नहीं बच्चा मुझे फासी पर चढ़ने दो। गुर्धन दास ने कहा नहीं गुरु जी आप मत चढ़िये मैं ही चढ़ऊंगा फासी पर। तो राजा देख रहा था उसने पुछे कि भी क्या गोल माल है कि आप दोनों क्यों फांसी पर चढ़ना चाहते हैं तो गुरुजी ने कहा कि देखिए राजा साहब इस समय का जो महुर्त है बिलकुल सुभ है और इस समय जो फांसी चढ़ेगा वो सीधा बैकुंट में तो राजा ने का ठीक है अगर ऐसा है तो मेरे होते हुए कोई और फांसी पर क्यों चढ़ेगा चल्दी करो पहले मुझे फांसी चढ़ाओ शुमोर्त बीत न जाए अब लोगों ने राजा को पकड़कर फांसी पर चढ़ा दिया ये स्टोरी था जो भारतेंदू हरिशन न पर आधारित था वच्चो इसकता में यही बताया गया है कि बिना विचारे कारी नहीं करना चाहिए और जिस देश का राजा या मुखिया अगर मूर्ख हो होता है विचार विमर्स इसे काम नहीं करता है तो उसके साथ साथ प्रजा और वो स्वयां भी दोनों कश्ट पाते हैं उमीद है आपको यह स्टोरी समझ में आई होगी थैंक्यू सो मच